ये खोन नाडियों में चले ना कि ये नालियों में बहे साथ शम्रजी प्यार से कहना नहीं दो कुछ लोग आए वक्त की साचे में ढल गए कुछ लोग आए वक्त की साचे बदल गए जी हां कुछ लोग जो वक्त की साचे बदल जाते हैं वक्त सदैव उन्हें ढूंडता रहता है और वो सदैव मानफता की दिलों में धड़कते रहते हैं ऐसे लोगों को कहा जाता है युग प्रवर्तक तो आईए युग प्रवर्तक बाबा गुर्पचन सिंग जी को हम शत शत नमन करते हुए न्यूस टिवाइन के सफर के शुरवात करते हैं अप्रेल महीने के समाचारों के साथ मई के महीने के इस एपिसोड में मैं हूँ आपके साथ मुक्ता तो आईए सबसे पहले नज़र डालते हैं हेडलाइन्स पर और अब खबरे विस्तार से दोस्तों कहते हैं सदियों के अंतराल में प्रकट होता है कोई ऐसा मसीहा जिसके विचार मानव जीवन की दिशा और दशा को बदल कर रख देते हैं निरंकारी जगत में बाबा आफ्तार सिंग जी बाबा गुर्पचन सिंग जी और बाबा हर्देव सिंग जी जैसे महा सूर्य उदित हुए हैं जिन्होंने अपने ओजस्वी विचारों की रश्मियों से अंधेरे में भटक रही मानवता को सही राह दिखाई भले ही वो माहा मानव आज हमारे बीच साकार रूप में मौजूद न हो लेकिन उनके संदेश आज भी हमारा मार्क दर्शन करते हैं निउस रिवाइन के शुरुवात में आईए सबसे पहले सुनते हैं सद्गुरु पाबा हर्देव सिंग्जी महराज के दिव्यवचन जैसे वो किसी ने कहा कि देखे हैं ऐसे इंसान जिन पे लिबास नहीं थे और देखे हैं लिबास जिन में इंसान नहीं थे कीमते से कीमती लिबास है लेकिन उस लिबास जो लिबास जिस बदन को लपेटा हुआ है जिस शरीर को उस वजूद को कहते हैं वहाँ पर इंसान नाम की कोई चीज ही नहीं है इंसानियत ही नहीं है मानवता ही नहीं है कुछ भी नहीं है केवल लिबास केवल खोल तो इसलिए महापुष्शान जन ये कहते हैं कि वो इनसान चाहिए वो इनसानों का रूपस नजर आए जो कभी महापुष्शान जो ने जिसके लिए सब को प्रेरित किया था कि ऐसा वजूद हमारा बने कि हम एनसान बन के जिये मानवता की डगर पर चलने वाले बने हिवानियत के रास्ते पर नहीं मानवता की डगर पर और मानवता की डगर पर चलते हैं यानि कि सचे धर्म की पालना कर रहे हैं क्योंकि मानवता ही सचा धर्म है और केवल और केवल एक ही धर्म है वो है मानवता का धरम अगर राम जी ने धरम का जिक्र किया या उसका परचार परसार किया वो मानवता ही था अगर भवान किश्व ने किया वो मानवता का ही धरम का स्थापन और परचार था अगर हजरत इसा मसीजी ने किया वो भी हुमैनिटी का मानवता का ही धरम का स्थापन हुआ था और अगर हजरत महम्मद साब ने किया वो भी मानवता का ही धरम स्थापन हुआ था और अगर शिरी गुर्नानक देव जी महराज ने किया वो भी मानवता का ही धरम स्था पित हुआ था तो इसलिए मानवता ही सच्चा धरम है दोस्तों खबरों की कडियों को जोड़ते हुए आई आगे बढ़ते हैं और चलते हैं उन कल्यानकारी राहों की और जिसे बाबा अवतार सिंग्जी ने बनाया और बाबा गुर्पचन सिंग्जी ने इसे सवारने और आगे बढ़ाने में अपने प्रान तक ने अचावर कर दिये और फिर इन राहों पर मानवता के कल्यान का दिर्ण संकल्प लेकर बाबा हर्देव सिंग्जी महराज ने 36 सालों का सफर दै किया और आज इन कल्यान कारी राहों पर बिना रुके बढ़ती जा रही हैं सद्गुरु माता सविंदर हर्देव महराज आईए देखते हैं एपरिल की महीने में हुई सद्गुरु माता जी की कल्यान यात्राओं का ब्यारा इस रिपोर्ट में सद्गुरु बाबा जी की निरंतर चलने वाली कल्यान यात्राओं को अपरेल माह में एक नई गती मिली सद्गुरु माता जी अपने काफिले सहित उत्तरप्रदेश वाउत्तरखंड होते हुए नेपाल देश की ओर बढ़ चले इस देश में बसने वाले शद्धालूओं पर पहली बार सद्गुरु की किर्पाद्रिष्टी बरसी थी वर्ष 1992 में जब सद्गुरु बाबा हर्देव जी महराज का देश की सीमा को पार कर इस पडोसी मुल्क में पदारपन हुआ था उस दोर में यातायाद के इतने साधन नहीं थे और ना ही दुनियावी तोर पर आज जैसी सुविधाएं ही मोहया हो पाती थी परन्तु दयालू बाबा जी ने किसी भी मुश्किल की परवाह किये बगैर जो भी साधन मिला चाहे वुतार हो या तूटी सी नाव आप उसी में चल पड़े तूटी बिखरी मानवता के बीच प्रेम का पुल बनाने बिना किसी भेदभाव के छोटे कच्चे मकानों और फूस की जोपड़ियों में आपके पावन चरण पड़ते गई और मानवता कृतार्थ होती गई सद्गुरु बाबा हर्देव जी महराज के पावन चरण चिन्हों पर चलते हुए 6 अप्रेल को सद्गुरु रूप में पहली बार माता जी ने देश की सरहदों के दरवाजे खोले और चल पड़े पड़ोसी देश नेपाल के भगतों को कृतार्थ करने परन्तु योपी के सितार गंज में एकत्रित भगतों के श्रद्धा ने रोक लिया सद्गुरु माता जी ने यहां नवीन निर्मित सचंग भवन का उद्गाटन शिला लेक का अनावरण करके किया और बड़ी संख्या में भवन पर एकत्रित भगतों को आशिरवाद दिया इसके पर शाद सद्गुरु माता जी का आगमन उत्तरा खंड के खटीमा में हुआ यहां पर भी नव निर्मित सचंग भवन का उद्गाटन सद्गुरु माता जी ने किया और उपस्तित भगतों को चर्णों पर नमस्कार का अफसर दिया सद्गुरु की रहमतों का ये सिलसिला देर रात तक चलता रहा अगले दिन साथ अप्रेल को सद्गुरु माता जी खटीमा के भगतों को आशिरवाद देते हुए अपने काफिले सहित भारत नेपाल सीमा पर पहुँचे सीमा पार करते ही आसमान से बूंदों के रूप में मानो फूलों की बौचार शुरू हो गई ऐसा प्रतीत होता था मानो प्रकरती भी सद्गुरु के नेपाल आगमन पर खुशी प्रकरत कर रही हो स्थानिय भक्तों ने यहाँ पर अपने सद्गुरु का भाव भीना अभिनंदन किया तेस बारिश के साथ साथ रहमत की भी बरसाध होती रही और भक्तों का उत्साह बढ़ता जा रहा था सद्गुरु माता जी शद्धालुओं के आगरह पर उनके आशियानों को अपने पावन चर्णों से धन्य करते हुए आगे बढ़ रहे थे राश्ते में महेंदर नगर सथ संग भवन पर भी एकत्रीत भक्तों को सद्गुरु माता जी की भरपूर कृपा प्राप्त हुई यहां से चल कर ये रूहानी काफिला कैलाली पहुचा भोले वाले ग्रामीर भक्त और सुविधाओं से विहिन गाउं का क्षेत्र हिर्दय में श्रद्धा के भाव लिये धूल से भरी कच्ची सड़क पर श्रद्धालू भक्त अपने सद्गुरु की प्रतिक्षा में नैन बिचाए इंतजार कर रहे थे ममता मैी सद्गुरु माता जी के दर्शन पाकर भक्त जन भाव विभोर हो उठे सद्गुरु माता जी ने यहाँ पर भी भवन के शिला लेख का अनावरण कर उधगाटन किया यहाँ पर बच्चों ने पारंपरिक परिधान में मोहक प्रस्तुती के माध्यम से सद्गुरु माता जी का स्वागत किया यहाँ पर भग्तों को आशिरवात परदान कर सद्गुरु माता जी का आगमन कैलाली के मसूरिया में हुआ मसूरिया में भी सद्गुरु माता जी द्वारा सच्चंग भवन का उधगाटन किया गया इसी प्रकार रास्ते भर स्थान पर शद्धालू भगतों को आशिरवात प्रदान करते विए देर राद सद्गुरु माता जी अपने काफिले सहित टीकापूर पहुंचे टीकापूर में सद्गुरु के स्वागत समारोह के रूप में विशाल संख्या में संगतें 71 थी स्थानिय परिधान में सुसर्जीत बच्चों ने पारम परिधंग से सद्गुरु माता जी का स्वागत किया अगले दिन 8 अप्रेल को टीकापूर के हवाई एड़ा मैदान में नेपाल का भव्य समागम आयोजित किया गया था इस समागम में नेपाल के अनेक शहरों के अलावा भारत के अनेक शेत्रों से भी संगतों का अगमन हुआ यहाँ पर भगतों की सुविधा हेतु लंगर, ज्यानकक्ष, प्रकाशन, प्रदर्शनी, डिस्पेंसरीज, सेवधल कारियाले आदी अनेक प्रकार की व्यवस्थाएं की गई थी मुख्य मंच पर देर तक नेपाली के अलावा मैथिली, हिंदी, मराठी, अंग्रेजी, आदी अनेक भाषाओं के माध्यम से सत्य का संदेश दिया जाता रहा लंबी-लंबी कतारों में अनुशासन बद्भक्त, देर तक सद्गुरु माता जी के चर्णों में जुक कर आशिरवात प्राब्द करते रहे अंत में आपने अपने उद्बोधन में सकारात्मक सोच के साथ जीने का संदेश दिया गुर्मत के नजरिये से तो वैसे ही सब अपने हैं और ये नजरिया सिर्फ तब मिलता है जब इस नरंकार प्रभु परमात्मा का ज्यान होता है इसके अंसंग दर्शन हो जाते हैं तो हमें पता चलता है हर व्यक्ती में इसी का अंश है, हर व्यक्ती हमारा अपना ही है साथ संगा जी बाबाजी अक्सर फरमाते थे अगर हमने नाप तोल करना है नुक्स निकालने हैं तो अपने अंदर से ही उनको निकालें कहीं हम किसी का बुरा सोच या कर तो नहीं रहे हमने सब का भला करना है साथ संगा जी जो जो हम अपने आपको सुधारेंगे तो तो हम तभी हम इस मिशन की और उचाईयों पे अपना जीवन को लेके जाँ पाएंगे अगले दिन 9 अप्रेल को सद्गुरु माता जी ने संत निरंकारी आदर्श विद्यामंदिर विद्याले का अवलोकन किया यहाँ पर विद्याले के प्रबंधकों और शिक्षकों ने सद्गुरु माता जी का भावभीना अभिननदन किया इसके उपरांत सद्गुरु माता जी ने स्थानिय भवन पर नेपाल की कारिकालनी समिती को मार्ग दर्शन प्रदान किया सद्गुरु का रूप भले ही बतल जाए, किन्तो उसका प्रेम, करुणा और कृपा अपने भगतों के लिए हमेशा एक जैसी ही रही है। सद्गुरु बाबा जी का प्रेम से भरा पावन साने धे, जिसमें भगतों को स्वर्ग कीसी अनुभूती होती थी। वही गुरु और गुर्सिक का पावन नाता निभाना, भगतों के रंग में रंग जाना, उनकी खुशियों के लिए हसना, मुस्कराना, अनेकों प्रियत्न करना, आज सद्गुरु माता जी अपनी परवाह ना करके निभाते जा रही है। सद्गुरु बाबा जी के मानव कल्यान का स्वपन आज दिन रात, लगन, मेहनत और समर्पन भाव से साकार कर रहे हैं। सद्गुरु माता सविंदर हर्देव जी महराज। दस अप्रेल की सुबा टीकापूर के भगतों को अपनी पावन किरपा से भरपूर निहाल करते हुए, सद्गुरु माता जी अपने काफिले सहित भारत जाने वाले रास्ते पर आगे बढ़े। रास्ते में नेपाल के लमकी में भगतों को सद्गुरु माता जी के दर्शन वा आशिरवाद प्राप्त हुए। और फिर मोतिपुर में भोले भाले ग्रामीनिट भगतों के बीच खुले वाहन में सभी को दर्शन देते हुए, वा सभी का अविवादन सुविकारते हुए सद्गुरु माता जी का आगमन हुआ। देयालू सद्गुरु माताजी ने भवन का उधगाटन किया और यहाँ पर उपस्थित भगतों को अपना पावन पुनीत आशीश दिया इसी प्रकार राष्टे में अनेक जगहों पर रुक कर सद्गुरु माताजी ने अपने भगतों को दर्शनों वा आशीशों से कृतार्थ किया चलते चलते ये काफिला उत्तराखंड के टनक पूर पहुँचा यहाँ पर भी स्थानिय भगतों को सद्गुरु के दर्शन और आशीरवात प्राप्त हुए यहाँ से प्रस्थान किया तो शाम ढले उत्तर प्रदेश के पीली भीत में आगमन हुआ यहाँ पर एक विशाल सद्चंकारिक्रम आयोजित किया गया था सद्चंकारिक्रम में उत्तर प्रदेश वा उत्तरा खंड से भारी संख्या में संगतों ने भाग लिया मुख्य मंच पर मानवता के मुखारबिंद से अनेक रूपों और विभिन भाशाओं में आध्यात्मिक्ता की धारा बहती रही कालिक्रम के अंतिम दोर में मम्ता मैं सद्गुरू माता जी ने बाबा जी के 36 वर्षों के शिक्षाओं का हवाला देते हुए भक्ती में जीवन जीने का अहवान किया तुही तुहु रहेगा दातार किरपा करे हर संत का जीवन ऐसा बन पाए। परशन पाकर भाव विभोर हो उठे। और फिर गजरवला सत्चंग भवन पर भी उपस्तित श्रधालों को सद्गुरू माता जी के पावन चर्णों पर नमसकार का अवसर प्राप्त हुआ। और इस प्रकार संपन हुई सद्गुरू माता जी की यूपी उतराखंट और नेपाल की छे दिवसिये कल्यान यात्रा। यू तो कल्यान यात्राओं के माध्यम से अनेक स्थानों पर सद्गुरू माता जी भगतों को किरतार्थ करते रहे। साथ ही दिल्ली के ग्राउंड नंबर आठ में भी लगभग प्रतेक रविवार को दिल्ली वा दिल्ली के आसपास के भगतों पर भी अपनी रहमत बरसाते रहे। दोस्तो एप्रिल का महीना हमारे निरंकारी जगत के गदेविधियों के साथ साथ और भी बहुत कुछ याद दिलाता है। जेहां बाबा गुर्बचन सिंग्जी के बलिदान की याद। वर्ष 1980 में बाबा गुर्बचन सिंग्जी ने मानफता की खातिर अपने प्राणों की आहूती दे दी थी। 1981 में सद्गरु बाबा हर्देव सिंग्जी महराच ने 24 अप्रेल के दिन को मानव एकता दिवस के नाम से खोशित किया। और ये संदेशा दिया कि खून नालियों में नहीं, नाडियों में बहना चाहिए। और फिर तब ही से प्रत्येक वर्ष बाबा हर्देव सिंग्जी की रहनुआई में मानव एकता दिवस समागम मनाय जाने लगे। इस अफसर पर बाबा गुर्बचिन सिंग्जी महराज और अन्य बलिदानी भक्तों के मानफता के खातिर दिये गए अमिट बलिदानों को प्रेणा स्वरूप याद किया जाने लगा। देश विदेश में स्थान स्थान पर रक्तदान शिवर लगाय जाने लगे। इस वर्ष भी 24 अपरेल को दिल्ली में बुराडी रोट स्थित समागम ग्राउंड में सद्गुरु रूप में पहली बार सद्गुरु माताजी की छत्रचाया में मानव एकता दिवस समागम मनाया गया। आईए देखते हैं इस समागम की एक रिपोर्ट। समागमों की लड़ी में 24 अपरेल को दिल्ली के बुराडी रोट स्थित समागम मैदान में मानव एकता दिवस समागम सद्गुरु रूप में पहली बार सद्गुरु माताजी की छत्रचाया में आयोजित किया गया। इस समागम में दिली और ग्रेटर दिली के अलावा पंजाब, हरियाना व उत्तर प्रदेश सहित अनेक शहरों से भी श्रद्धालू भक्त सम्मिलित हुए इस अफसर पर समागम स्थल पर रक्तदान शिविर लगाया गया जिसमें 1524 भक्तों ने रक्तदान कर सद्गुरू बाबाजी की शिक्षाओं पर चलते हुए मानवता को जीवन दान देने में सहयोग किया सत्संकारेक्रम में भक्तों ने जहां युक प्रवर्तक बाबा गुर्बचन सिंग्जी महराज, राजमाताजी और बाबा हर्देव सिंग्जी की शिक्षाओं को गीतों, व्याख्यानों और कविताओं के रूप में प्रस्तुत कर अपने श्रधा सुमन अर्पित किये वहीं बलिदानी भक्तों को भी श्रधा पूर्वक याद कर उनके सद्गुरु के प्रती समर्पन से प्रेर्णा प्राप्त की सच्दासन देश इस दुनिया ते ए संत सुनाओं दे आये ने तप त्याग भी कर दे हर पल ऐसे करम कमाये ने दे दिती शहादत गुरु बचन सा सच्दे लेखे लाये ने चाचा पर ताप ते संत अनेक दिन अपने आप मिटाये ने कारिक्रम के अंत में सद्गुरु माता जी ने समझ साथ संगत को संबोधित करते हुए बाबा गुर्बचन सिंग जी एवं अन्य बलिदानी भक्तों की कद्र करने का आवान करते हुए कहा साथ संगत जी अज 24 सेप्रल मानवेक्ता दिवस पे हम सब यहां श्रदा से बैटके बाबा गुर्बचन सिंग जी और उन संतों महापुर्शों को याद कर रहे हैं जिन्होंने हमारे अंदर इंसानियत के गुण भरने के लिए अपना जीवन लगा दिया जब से बाबा गुर्बचन सिंग जी के कंदे पे शैन्शा जी ने इस मिशन की जिम्मेदारी डाली उन्होंने पीछे मुड़के नहीं देखा चाये हालाद जैसे भी रहे वो आगे बढ़ते रहे इस इंसानियत भाईचारा और प्रेम का संदेश देने के लिए और राजमाता जी ने पूरा योग्यदान दिया उनके साथ साथ संगा जी चाचा परताब सिंग जी के भी जीवन से आप सब वाकित हैं उन्होंने अपने गुरु का एक-एक इशारा समझा और सिर्फ समझा ही नहीं उसके उपर पूरे तरीके से अमल भी किया साथ संगा जी पिछले वर्ष 24 एप्रिल को यहीं से यहीं पे आपने बावाई के शरी रूप में सत्संग में अंतिम दर्शन किये थे जो से मेवारी आपने आप समने बाबाजी ने मेरे कमजोर कंधों पर डाली है यही अरदास है उसे पूरे तरीके से जैसे बावाई ने आप सबने चाहा है मैं निभाप हूँ और अब वक्त है एक चोड़े से ब्रेक का ब्रेक के बाद फिर हाजिर होंगे कुछ और खबरों के साथ Children are not things to be molded but people to be unfolded With this vision of Sadhguru Baba Hardev Singh Ji Maharaj We present a show for the kids by the kids A platform where they'll re-explore, reinvent and learn with human values to be the change makers for a better world ahead तो आईए हर महीने इस मस्ति की जलकी से सीखें और सिखाएं Break के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है दोस्तों, बाबा गुर्बचन सिंग जी के परुपकानों को हम कभी फुला नहीं सकते आपने भारत देश के कोने कोने में ही ज्यान के दिये रोशन नहीं किये बलकी राज माता जी को साथ लेकर समय से बहुत आगे बढ़ते चले गए वर्ष 1967 में बाबा गुर्बचन सिंग जी की ज्यान की मशाल देश के कोने कोने तक पहुँच जुगी थी और फिर देश की सरहदों को पार कर दूर देशों की और भी वो मानव कल्यान के हेतु बढ़ते चले गए और इसी लड़ी को बाबा हर्देव सिंग जी महराच ने बुलंदियों तक पहुचा दिया इसका प्रत्यक्ष प्रमान है के दुनिया के कोने कोने में फल फूल रहा है निरंकारी मिशन का ये बूटा And now, it's time to take a look at various activities of branches of the mission in different part of the world in the section Mission Overseas The UAE chapter of SNM organized its 4th Blood Nation Camp on 14th April 2017 in collaboration with Sharjah Blood Transfusion and Research Centre at Dalsko Events Arena, Alkos, Dubai Three such similar camps were also organized in Abu Dhabi on 21st April The Toronto branch of SNM Mission Canada held its 28th Bi-Annual Blood Donation Drive on April 22nd 2017 The Regional Chancellor Michael Peleshi inaugurated the blood drive and was very impressed by the efforts made by the mission People from all age groups and backgrounds donated, local community members and the neighbouring church members also attended and were heavily impressed by the contributions being made by the mission Neera Curry is a great mission, every single time we come here we love it You guys are wonderful with everything, I'm glad that I'm here every year This fantastic mission and the initiative you guys have taken, it's simply awesome We also run a Saindham Food Bank which is a food drive for Needy and Poor and the synergies between us and what you guys do here is just tremendous, just tremendous Because blood should flow in veins and not in grains Because it's service to humanity Because it would help someone in need Because it's enough to give It makes me a superhero, I get to save life There is such a need in so many places to have blood It's a great blessing, and we also have three children in my life So that's why I'm doing this Because somebody gave me life so if I can help somebody else's life continue that feels like I have purpose Because it's the gift of the Guru and the wisdom of the Guru Because it's our responsibility as human to do a progression on humanity The meaning of the truth is that blood is not in the trees, but in the trees It feels amazing because I get to give the chance that I have to other people as well After six years of trying, it feels amazing to be finally able to donate right now Overall, the blood drive was very successful and the Toronto branch hopes to continue inspiring people to come donate blood and giving back to the community through the Selfless Act We're looking forward to hosting our next blood drive in the coming fall On 15th of April, SNM Toronto branch also installed the Automatic External Defibrillator AED at the Centre for Oneness Brampton The Heart and Stroke Foundation conducted a training session for the mission's volunteers The SNM Brisbane branch organized its 14th blood donation camp on 22nd April in Strathpine Blood Donation Centre, Gympie Road, Strathpine A similar drive was held on 22nd April 2017 also in Washington DC with the support and involvement of Innova Blood Donor Services Health Professionals on the Human Unity Day In Los Angeles on 23rd April, in coordination with Lifestream, a well-known blood donation bank in Southern California, a blood donation camp was organized by the mission's volunteers The SNM branch of Tracy, San Francisco participated in the annual assembly of local government at the City Hall on the evening of 2nd May The representatives of the mission shared the socio-spiritual contributions and ideology of SNM with the government officers In the same centre of Tracy, on 23rd April 2017, where the mission was remembering Baba Gurubachan Singh T. Maharaj for his sacrifice The volunteers gathered for a blood donation camp in association with the American Red Cross Society A fun and learn camp was organized for kids on 8th April 2017 at the SNM, Washington DC Centre of the Mission The volunteers of the Montreal branch of the mission helped and supported the affected citizens of the community during the recent floods A cancer walk and a bone marrow drive were organized on 29th April in the Port Lauderdale branch of SNM in collaboration with the American Cancer Society We are at Coral Springs High School here in Coral Springs, Florida, where American Cancer Society has organized an event called Relay for Life It is an event for cancer awareness, cancer research and support for patients who are either suffering from cancer or have survived cancer They've also given a special dedication to all the survivors and the caregivers who take care of cancer patients The SNM guiding mission also organized a little event here at American Cancer Society's Relay for Life They are here, they have a tent behind us where they are selling food and spiritual books Everything that they collect today will be donated to American Cancer Society This is in support to cancer patients and support for American Cancer Society This is the fourth cancer walk that the SNM has organized The previous three being in Washington DC, New York and Houston I am volunteering with the SNM mission and the reason I am here is to spread the awareness To spread the awareness, give them a round of applause, that's awesome, thank you very much guys It is a pleasure that friendship Mission overseas Mission overseas ֆएइएएएएएएएएद्र आएएएएब दूर देशों से वापस लटते हैं और बढ़ते हैं संद-Nिरंकारी Charitable Foundation द्वारा किये जा रहे सामाजी कतिविधियों के कारेयों की और जिनकी शुरुवात युग परविट तक बाबा गुर्बचन सिंग्जी महराच ने की भक्तों की कल्यान की खातिर जी हाँ आपने नकेवल आध्यात्मी कारे की बलकि समस्त मानफता को अपना परिवार मान कर सबके भले के लिए अनेक सामाजी कारे भी किये आपके इन सामाजी कारे को आगे से आगे बढ़ाते हुए सद्गुरु पाबा हर्देव सिंग्जी महराच ने संत निरंकारी चरिटिबल फाउंडेशन की स्थापना गी और आज सद्गुरु माता सविंदर हर्देव जी की रहनुमाई में फाउंडेशन की गतिविधियां विस्तार ले रही हैं आईए देखते हैं SNCF त्वारा एप्रिल के महीने में की गई गतिविधियां इस रिपोर्ट के माध्यम से संत निरंकारी चैरिटेबल फाउंडेशन के कार्यों की लड़ी अप्रेल मा में भी निरंतर चलती रही सद्गुरु माता सविंदर हर्देव जी महराज के आशिरवात से SNCF अपने समाजिक वया ध्यात्मी कार्यों द्वारा समाज में जागुर्टा लाने की एक एहम भूमी का निभा रहा है और इसी माह की आठ तारीक को टीबी हॉस्पिटल महरोली नियो डेली में एक क्लीनिलेस ड्राइब चलाया गया और आठ अप्रेल को ही नैपाल में प्रांत्य समागम के दोरान SNCF की ओर से एक एग्जिबीशन लगाई गई जिसमें चित्रो द्वारा आय हुए भक्तों को SNCF के कार्य चित्रों से अवगत कराया गया सद्गुरु माता सविंदर हर्देव जी महराज के पावन आशिर्वास से SNCF दोरा पाच अप्रेल को यूथ वर्क्शॉप निरंकारी ससंगभवन निरंकारी का उलनी डेली में लगाया गया जिसका विशय बैक टू दी रूट्स पराधारित संथ निरंकारी मिशन के एतिहास से युवाओ को परिचित कराया गया जहां होली सिस्टर रेवरेंट बिंद्या च्छाबरा जी एग्जुकेटरी प्रेसिडेंट SNCF ने आए हुए SNCF के वॉलिंटियर्स युवाओ को सद्गुरु माता जी का पावन आशिर्वात दिया जहां युवाओ ने भी बढ़ चड़कर इस कारिकरम में हिसा लिया तो एक त्यूशन के रूप में आप जी बैठे हो और अच्छा एक्सेल करें कि उनको जो है डिग्री एक ऐसी अच्छी डिग्री मिले कि आगे वो जिन्दगी उनकी आसान हो सके साथ ही इसी मा को युवाओ के लिए परसनेल्टी डेवलपमेंट, मेकिंग सीवी एंड हाउ टू फेस इंटर्व्यू की ट्रेनिंग देने हितू संत्यरंकारी चैरिटेबल फाउंडेशन द्वारा एक सेमिनार चैंबूर भवन मुंबई में लगाया गया जिसमें अधिक तदात में युवाओं ने इसका भी लाब उठाया इन कारियों के उपरांत अप्रेल महा आते ही 24 अप्रेल बाबा गुरुपचन सिंग जी के बलीदान वे मानव कल्यान के लिए किये गई योगदानों की याद में मानव एकता दिवस पूरे विश्व में मनाये जाता है जहां देश विदेश में Blood Donation Camps, Humanness, Blood Drive, Rally के माध्यम से बाबा वर्देर सिंग जी महराज के कथन को सार्थक करते हुए रग नाडियों में बहे नाकी नालियों में रगदान कर मानवता के नाम संदेश दिया गया जहां मिशन के सेवादारों वे SNCF के वॉलिंटियर्स द्वारा समाज में जागरुकता लाने का परियास किया गया जिधर देश विदेश में भिन भिन इस्थानों पर लगभग 80 Blood Donation Camps लगाए गए जहां भक्तों ने रगदान में बढ़ चड़कर अपना योगदान दिया हर वर्ष की बांती 24 अप्रेल को संदेनेकारी Mission और संदेनेकारी Charitable Foundation मानव एकता दिवस मना रहा है और यहां पर रगदान शिवर भी लगा है 1986 से हर वर्ष यहां पर जब 24 अप्रेल को रगदान शिवर लगता है तो दिली के अनेको सरकारी हस्पताल इसके भागेदारी बनते हैं इस वर्ष भी 2017 में तकरीबन 15 सरकारी हस्पतालों ने इस आयोजन में भाग लिया है I feel very lucky to be here हम every year यहां पर आते हैं और यह बहुत एक अच्छा इनिशेटिव है निरंकारी सभा की तरफ से रगदान जो है आपके किसी हुमन के काम आना चाहिए ना कि किसी ड्रेन में वेस्टना चाहिए और यह बहुत एक I mean to say एक social awakening का भी एक response है and I am overwhelmed by seeing the response of the people here हमारे साथ हैं डॉक्टर वंशरी डारेक्टर ब्लड बैंक Red Cross Society आई उनी से जानते हैं कि उनको यहां पर आकर कैसा लग रहा है Red Cross के लिए निरंकारी मंडल का एक major support रहता है क्योंकि 24th April से camp से start होते हैं और उसके बाद ये मेगा कैम के बाद जिसमें हमारी 10 से बारा टीम आई हुई है डेली के जितने गोवर्मेंट्स ब्लड बैंक्स हैं सब पार्टिसपेट कर रहे हैं इसके बाद एवरी संडे कैम रहते हैं सितंबर तक तो इसकी maximum जो ब्लड कि रिक्वार्मेंट की पूर्ती होती है वो निरंकारी मंदल करता है इत्षी आसम कार्त निरंकारी मिशनोना है इतना बना कैम लगाथे हैं इतने लोगों को अरेंज करता है बहुत सारे लोग आते हैं तो ये एक समाज के लिए और लोगों के लिए बहुत अच्छा काम है, कि लोगों को इस तरह से खून मिल रहा है, तो ये उनका ये बहुत अच्छा आगे कदम है इस काम के लिए और ये ऐसे होते रहना चाहिए है। सब एक दूसरी के लिए रख दान करने के लिए मतलब अपने वोलेंटली यहां पर डोनेट कर रहे हैं। सत्गरु बाबा हरदेव संग जी देख पाए होए पूरने आते चाल ले होए और बाबा गरवचा संग जी दित्ते बल्दान दे सरका आज जे नरंकारी मिशन दा बच्चा बच्चा जेड़ा खूंदान का रहे हैं। बाबा हरदेव संग जी ने विशन दो फलाया उसे तरह ही मातास विंदर हरदेव जी इसनों अगे ले जा रहे हैं। ये लड़ी 1986 में शुरुआत की और जब आज की डेट में 2016 तक हमारे 5046 कैम्प लग चुके हैं और जिनमें 8,79,161 यूनिट डोनर्स ने, हमारे डिवोटीज ने दिये हैं। इस रद्दान अभ्यान के अफसर पर सद्गुरु माता सविंदर हरदेव जी ने सभी को अपने पावन आशिरवात दिये। एक ब्लड सर्कुलेशन और भी है, जिसको ठीक रखना हम सब के हाथ में है। वह है जब हमारे शरीर का खुन किसी दूसरे के शरीर में जाके सर्कुलेट करके उसकी जान बचाता है। अ मिशन और अनने साथ में परना प्राज़ाँ है। आगे से आगे अच्छी तरह से मिल जुल के निभाव पाएं इस अफसर पर अंतरराश्टिय मानुएता रगदान अभ्यान के तहट रगदान शिवीर की गती विद्यो को सोशल मेडिया पर पोस्ट किया गया और इस अभ्यान को निउस्पेपर, टीवी चैनल्स पर भी परकाशित वे परदर्शित किया गया तो ये था SNCF डाइरी का ब्याओरा और अब हम लेते हैं एक छोटा सब ब्रेक ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका स्वागत है News Divine के इस एपिसोड में हमारा अगला सेगमेंट आप जानते हैं एक खास मुलाकात For एक खास मुलाकात for News Divine, this is Preet Sahih With me is Carlos Wesley, who belongs to an organization called Be The Match Be The Match is an organization that contributes towards the donation of bone marrow Bone marrow is used for so many different cancers and all across the United States This organization is prominent everywhere with their bone marrow donations and bone marrow drives We are talking to Carlos Wesley Carlos, just the fact that you volunteer and contribute towards bone marrow drives Is an indication that you believe in humanity? Yeah, of course, and especially because we put ourselves in the other shoes So imagine if something happens to somebody that I love and somebody that my family, from my family So that's why I became a volunteer in the first place Because I believe that together we can be stronger and we can help each other And probably the world will be a much better place Carlos, with everything that's going on in the world today You know, I mean, so much terrorism In the name of religion, there is so much of discrimination Yet, when it comes to diseases and when it comes to cure We don't see who's of what background You know, if a cancer patient went to a doctor They don't ask if you're a Hindu or a Muslim or a Christian So being with the organization that you are in You must have seen so many situations, so many scenarios Share with us, why is humanity and oneness And, you know, coming together as one family Children of the same one God How is that so important today? It's funny because our cause, it's like, I guess, humanity in a sense Because when you register to help a patient with leukemia or any type of blood cancer You don't know for whom you're going to donate So you register to help anybody So I guess this is the essence of humanity It's like you help without knowing to who So I guess, as I mentioned, the world will be a much better place We don't have, like, this type of divisions and, you know, like, prejudice So in the Sandir Nkari Mission, we believe that there is only one religion in the world And that is humanity Share, what do you think about that? I was raised in a Methodist family My grandfather was a minister But I, since I was like a little child I've been told that we have to do good We have to do, like, good things And that's what I think I believe in God But I believe, most of all, that we can make a difference in the world Everybody can really make a difference So I guess that's why I pursue in life This is what I pursue in life So I'm happy that I met your organization And I'm going to read more about it Because I became really interested to know about that I'm hoping to see you I'm hoping to see you A bit of a special moment So I will see you So now, we'll see you A bit of a special moment Which is called Other News Let's see you This report मानवता के मसीहा बाबा हर्देव सिंग जी महराज की समाच को देन एवं उनकी शिक्षाओं के लिए संपूर्ण मानवता उनकी आभारी है और आभार प्रकट करने के लिए अनेक अफसर ढून लेती है इसी सिलसिले में समाच सेवा के क्षेतर में एक अगरुणी संस्था Foundation of We Care for Humanity की प्रेजिडेंट, Crown Princess of the Royal Kingdom of Maharlika Darussalam, मारिया अमोर ने एप्रिल के अंत में संथ निरंकारी मिशन के मुख्यालय में पधार कर बहन सुदिक्षा जी के साथ स्टूडियो, निरंकारी स्कूल, सरोवर कॉंप्लेक्स, Fountain of Oneness और लंगर इत्यादी स्थानों का अत्यांत रूची के साथ अवलोकन किया तथा मिशन की जानकारी हासिल की ततपस्चात, उन्होंने सद्गुरु माता सविंदर हर्देव जी से भी मुलाकात कर आशिरवात प्राप्त किया इसके अलावा गुराडी में सद्गुरु माता जी की हुजूरी में हुई संगत में बोलते हुए प्रिंसेस मारिया ने अपनी संस्था के सर्वोच सम्मान, the supreme spiritual icon of the year से, Baba Hardev Singh Ji को सम्मानित करने की घोशना की. अआज के झाल आँ काच। अफन 12 mm आपिसान औरह ब야स आट आण Carli, रुट भंप तक्री लोग्टी नायस, वाट so it's a pleasure for me to be here just like what His Holiness Baba Harder G said the only solution is to oneness we cannot serve humanity without oneness with God and oneness with mankind and because of his legacy the message that he left all of you here the legacy of serving the sole purpose of living is serving humanity I am here in front of you to announce that we the we care for Humanity and the fifth Global Officials of Dignity Awards that we hold at the United Nations annually hereby announce the award to be bestowed to the late Babaji the supreme spiritual icon of the year and this is going to be done in August at the United Nations August 2017 UN may Iujit honi waalee Ek Atiyanth Pratishthit Samaaruhu me Yeh Samaan Sviikar Karne ke liye unhounne Sadguru Maataji ko Amantrit kiya isi ladi me 25 April ko Ilahabad me Youth Workshop lagaayi gai jis me yuvauon ne bada cha'd kar bhaag liya 15 April ko Vadodara Gujarat mein Mahila Samagam ka Aiyojaan hua jis mei beheno na bada cha'd kar kar hissah liya mission ke pracharko ko mission mission ki vichar dhara wa shikshauon ke prati dhrinda ta pradhan karne ke liye prachar vibhaag ki aur se samae samae pər pracharak training camps आयोजid kiya jate hain isi ladi me April के महीने में भिन भिन स्थानों पर प्रचारak training camps लगाए गए जिन में मुख्य स्थान रहे 13 April ko पुणे और शोलापूर 14 को 17 और 15 April को कोलहापूर यहाँ पर बड़ी संख्या में mission के प्रचारकों की उपस्थिती में mission का प्रचार, प्रसार, बढ़ाने हेतु, दिशा निर्देश दिये गए निरंकारी कॉंप्लेक्स में बुधवार को आयोजित होने वाले सापताहिक सत्संकारिक्रम में बहन रेनुका जी ने सेवादारों का मार्ग दर्शन किया बाबा गुर्बचन सिंग जी Memorial College सोहना में साथ अप्रेल को एक alumni meet का आयोजन किया गया साथ बिताए वक्त की सुनहरी यादों को ताजा करने के लिए कॉलेज के भूत पूर्व छात्र, शिक्षक, स्टाफ इकठा हुए और बहन बिंदिया चाबड़ा जी की उपस्थिती में अपने अनुभव साजा किये आज समाज के सम्मानित नागरिक बन चुके इन चात्रों ने वर्तमान चात्रों से मुलाकात की वो कॉलेज की प्रगती पर खुशी जाहिर की अप्रेल के महीने में इंडिया जापान कल्चुरल एन्रिच्मेंट प्रोग्रेम में जापान सेद्वी सदस्ये प्रति निधी मंडल का आगमन हुआ जिसका मकसद था भारत जापान मैतरी को कल्चुरल एक्सचेंज के माध्यम से बढ़ावा देना संत निरंकारी प्रति निधी मंडल के सदस्यों मिस अच्चुको एरियल वो मिस्टर मारकर्स के सम्मान में एक कल्चुरल प्रोग्रेम का आयोजन किया गया मिस आत्सुको बच्चों वो युवाओं की प्रस्तुतियों से अभी भूत हो गई वो उन्होंने खुद भी कारेक्रम में हिस्सा लिया उन्होंने वादा किया कि वे भारतिये कल्चर वो भाशा को सीखेंगी दोस्तों बाबा गुर्पचन सिंग जी के परोपकारों की दास्ता कुछ समय में समेट कर लाना हमारे लिए संभव नहीं है ये असीम है और हमेशा चलती रहेगी एपरिल के महीने की खबरों में बस इतना ही चलते चलते हम आपको ये बताते चलें कि जैसा कि हम सभी जानते हैं कि मई का महीना निरंकारी जगत में एक महत्व पूर्ण स्थान रखता है पिछले वर्ष इसी माह में हम सभी के प्यारे सदकुरु बाबा हरदेव सिंग जी महराज आकसिपिक रोप से इस निरंकार में लेन हो गए इस महीने बाबा हरदेव सिंग जी महराज के परोपकार में जीवन से प्रेणा लेने के लिए दिल्ली के समागम ग्राउंड में समर्पन दिवस समागम का आयूजन किया जा रहा है निरंकारी जगत की अन्य खबरों के साथ समर्पन दिवस की रिपोर्ट लेकर हम हाजिर होंगे न्यूस डिवाइन के हमारे जून महीने के एपिसोड में फिल्हाल इजासत तीचिए हमारी पूरी टीम को नमस्कार धन निरंकार झाल